हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Mahesh Gurjar from MG Infosoft and MG Motion Pictures. इस लेसन से हम polygon modeling स्टार्ट करेंगे और स्टार्टिंग में हम सिंपल सिंपल मॉडल्स क्रिएट करेंगे। धीरे धीरे हम प्रोफेशनल एंड रियलिस्टिक मॉडल भी क्रिएट करेंगे। इस लेसन में हम ऐसा एक simple table polygon modeling create करेंगे and simple chair polygon model create करेंगे। तो आइए प्रैक्टिकल करते हैं। सबसे पहले मैं इसका बैकग्राउंड कलर चेंज कर देता हूं। शॉर्टकट है ऑल्ट बी, ये बैकग्राउंड कलर रखता हूं। आज से हम जो भी मॉडलिंग करेंगे उसको एक प्रोजेक्ट में सेव करेंगे। तो प्रोजेक्ट को क्रिएट करने के लिए file menu, project window, project window में यहां पे एक ऑप्शन है करंट प्रोजेक्ट, उसमें लिखा हुआ है डिफॉल्ट। हमें डिफॉल्ट नाम नहीं देना है, तो राइट साइड में एक न्यू नाम का बटन है, उसके ऊपर क्लिक करें और यहां से नाम चेंज कर लें। मैं नाम रखता हूं simple polygon modelling, simple polygon modeling. Location select कर ले। डी ड्राइव, डी ड्राइव में मैंने एक फोल्डर बनाया हुआ है Maya 2022 learning, select, accept. Project को सेट करने के बाद ये जो हमारी फाइल होती है उसको हम बोलते हैं सीन। तो जैसे ही कंट्रोल एस करेंगे, यहाँ पे सीन्स नाम के फोल्डर के अंदर हमारी फाइल सेव होगी। यहां से फाइल का नाम दे देता हूं table, save as. Table create करने के लिए सबसे पहले लेते हैं एक क्यूब, उसको स्केल करते हैं। स्केल का शॉर्टकट है आर, एक्स एक्सिस में स्केल करें, थोड़ा जेड एक्सिस में स्केल करते हैं और वर्टिकली थोड़ा डाउन करते हैं। आपकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से आप इसका स्केलिंग कर सकते हैं। फोर व्यू लेआउट में देखने के लिए स्पेस प्रेस करें और चारों लेआउट में एक बार देख लीजिए। ठीक है, ये टेबल का टॉप तो क्रिएट हो गया। अब क्रिएट करेंगे टेबल्स के लेग। उसके लिए मैं एक क्यूब लेता हूं, क्यूब को थोड़ा पोजीशन करें, उसका यूनिवर्सल स्केल, उसकी हाइट प्लस करते हैं। अभी ये लेग को टेबल के टॉप के ये वर्टेक्स के साथ स्नैप करना है।
तो हमें यहाँ से पाइवट पॉइंट चेंज करना पड़ेगा। पाइवट पॉइंट चेंज करने के लिए डी पाइवट पॉइंट के ऊपर एक बार क्लिक करें और वर्टेक्स के साथ स्नैपिंग करना है तो we and we press करने के बाद पाइवट पॉइंट को लेफ्ट क्लिक से ड्रैग करें। तो ये वर्टेक्स के साथ पाइवट पॉइंट एडजस्ट हो चुका है। अभी इस पाइवट पॉइंट को टेबल के ये कॉर्नर के पाइवट पॉइंट के साथ एडजस्ट करना है। तो we pivot point को ड्रैग करो और यहाँ पे एग्जैक्ट टू एग्जैक्ट स्नैप हो चुका है। ये ग्रिड अभी मैं ऑफ कर देता हूं। अगर लेग की हाइट ज्यादा लगती है तो उसका स्केल कर दे, वर्टिकल स्केल थोड़ा छोटा कर दे। ठीक है, सेम वे इसका कॉपी करते हैं। कॉपी करने के लिए है कंट्रोल डी, कंट्रोल डी। अभी इसके इस साइड के वर्टेक्स के साथ यहां पे स्नैपिंग करना है, तो फिर से D, click, V and drag D. यहां पे पाइवट पॉइंट चेंज हो गया। उसके बाद वर्टेक्स के साथ स्नैपिंग करना है तो we, pivot point को ड्रैग करो, ओके। इसको कॉपी करो, कंट्रोल डी, और इस साइड लेके जाते हैं। यहां पे भी पॉइंट चेंज करते हैं, D, V and drag D, फिर वी यहां पे एडजस्ट हो गया। कंट्रोल डी, इस साइड लेके जाते हैं, D, V, pivot point and V drag. चलो, एक सिंपल सा टेबल क्रिएट हो चुका है। देखिए, अगर आपको यहाँ पे एजिस पे स्मूथनेस नहीं दिखती है तो व्यू पोर्ट के टूल बार में से ये जो आइकॉन है वो है एंटी एलियासिंग, इस ऑप्शन को ऑन कर दीजिए। एंटी एलियास से क्या होता है, जो एजिस होती है वो स्मूथ हो जाती है। व्यू पोर्ट को रोटेट करके पूरा टेबल देख लो। फोर व्यू लेआउट में भी देख लेते हैं। स्पेस बार, ये टॉप व्यू है, ये फ्रंट से दिखता है और ये साइड से दिखता है। कंट्रोल एस, सेव। अब क्रिएट करते हैं चेयर। उसके लिए नया सीन क्रिएट करते हैं। File menu, new scene, save कर देते हैं पहले कंट्रोल एस और नाम दे देते हैं चेयर।
चेयर क्रिएट करने के लिए पहले क्यूब लेते हैं, स्केल हाइट कम करते हैं, चेयर के हिसाब से उसका स्केल कर लीजिए, ठीक है। इसमें भी इसके लेग्स क्रिएट करने हैं, तो लेग्स क्रिएट करने के लिए फिर से cube, move, universal scale, height, grid को हाइड कर देता हूं, थोड़ा और हाइट बढ़ाते हैं। इसको एग्जैक्ट स्नैप करना है वर्टेक्स के साथ, तो पाइवट पॉइंट चेंज करते हैं डी वी इस वर्टेक्स के साथ डी। फिर मूव करने के लिए वी प्रेस करो और यहां से ड्रैग करो। सेम वे इसका हाइट थोड़ा ज्यादा लगे तो थोड़ा कम कर देते हैं, it's okay. Then copy, control D, move इस साइड, इसके पाइवट पॉइंट को चेंज करते हैं D V drag D, then V and drag. Same way इसको कॉपी करते हैं, कंट्रोल डी, इस साइड लेके जाते हैं, इसके भी पाइवट पॉइंट को चेंज करते हैं D V and drag, D V and यहां से ड्रैग, कंट्रोल डी, इसके भी पाइवट पॉइंट को चेंज करते हैं D V and pivot point drag D, फिर V and pivot point drag. Okay, तो चेयर का भी ये बेस क्रिएट हो गया। फिर बैक सपोर्ट क्रिएट करते हैं, तो बैक सपोर्ट क्रिएट करने के लिए इसका कॉपी करते हैं कंट्रोल डी और रोटेट करना है। तो रोटेट कौन से डायरेक्शन में करेंगे, ये एक्स एक्सिस के ऊपर ऐसे रोटेट करेंगे। और रोटेट करने के लिए इसका जो पाइवट पॉइंट है वो पाइवट पॉइंट यहां पे होना चाहिए, इसकी एजिस के ऊपर। तो मैं करता हूं पाइवट पॉइंट चेंज डी, एजिस के साथ स्नैप करने के लिए शॉर्टकट है सी, और जिस एज के साथ स्नैप करना है उस एज के ऊपर कर्सर लेके जाइए और middle mouse button and drag.
ठीक है, एंड डी। अभी करते हैं रोटेट। तो रोटेट में क्या है, कौन से डायरेक्शन में रोटेट करना है, ये डायरेक्शन में। तो ये डायरेक्शन जो है वो एक्स डायरेक्शन। तो रोटेट के लिए शॉर्टकट है ई, और एग्जैक्ट ये 90 डिग्री करना है। तो यहाँ पे जैसे ही ऑब्जेक्ट सिलेक्ट किया है, चैनल बॉक्स के अंदर rotate X, rotate Y and rotate Z का ऑप्शन दिया हुआ है। तो एक्स के अंदर जाके यहां से भी लिख सकते हैं और ये एक्स एक्सिस का जो गिज्मो है वहां से भी चेंज कर सकते हैं। तो यहां से चेंज करके देखो, वहां पे वैल्यू चेंज होगी। और वैल्यू रोटेट एक्स में क्या चेंज हो रही है, माइनस में। तो हम यहां से कर देते हैं माइनस नाइन्टी, माइनस नाइन्टी। तो ये बैक सपोर्ट एग्जैक्ट बन गया। तो ये एक सिंपल सा चेयर भी क्रिएट हो गया है, उसको भी रोटेट करके सब जगह से चेक कर लो। यहाँ पे एजिस शार्प नहीं दिख रही है, तो उसके लिए ये एंटी एलियासिंग का ऑप्शन ऑन कर दो। तो इस लेसन में आपने दो सिंपल से मॉडल क्रिएट करना सीख लिया है। ऐसे अभी सिंपल मॉडल ही क्रिएट करने की प्रैक्टिस करो। बैकग्राउंड कलर चेंज करके एक बार देख लो, ऑल्ट बी, ऑल्ट बी। तो फ्रेंड्स ऐसे हम बहुत सारे मॉडल्स बनाएंगे, अच्छे अच्छे मॉडल्स बनाएंगे। आप साथ साथ में प्रैक्टिस करते रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट लेसन में नए मॉडल के साथ।